प्रधानमंत्री ने हिमाचल प्रदेश में मंडियाली भाषा में भाषण देकर सबको हैरान कर दिया। उन्होंने मंडियाली भाषा में कहा कि वह काशी विश्वनाथ में दर्शन करने के बाद आज छोटी काशी में आए हैं। यहाँ पर बाबा भूतनाथ, पंचतंत्र महादेव मंदिर इत्यादि के दर्शन करने का मौका मिला। उन्होंने कहा कि मेरा हिमाचल से गहरा प्रेम रहा है। बीजेपी सांसद वरुण गांधी ने ट्वीट करके सीएम योगी के प्रदेश में नाइट कर्फ्यू लगाने के फैसले पर निशाना साधा। वरुण ने कहा, रात में कर्फ्यू लगाना और दिन में रैलियों में लाखों लोगों को बुलाना, ये सामान्य जनमानस की समझ से परे है। उत्तर प्रदेश की सीमित स्वास्थ्य व्यवस्थाओं के मद्देनजर हमें ईमानदारी से ये तय करना पड़ेगा कि हमारी प्राथमिकता भयावह ओमिक्रॉन को फैलने से रोकना है, चुनावी शक्ति प्रदर्शन करना नहीं। पंजाब लोक कांग्रेस के अध्यक्ष और पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से उनके आवास पर मुलाकात की। मीटिंग में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा, पंजाब भाजपा के प्रभारी गजेंद्र सिंह शेखावत भी मौजूद रहे। उत्तराखंड के हरिद्वार और दिल्ली में धर्म संसद के दौरान दिए गए भड़काऊ भाषण पर विवाद बढ़ता जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के छिहत्तर वकीलों ने chief justice of India N V Ramana को चिट्ठी लिखकर इस मामले पर स्वतः संज्ञान लेने की अपील की है। हरिद्वार में तीन दिन चली धर्म संसद बीस दिसंबर को खत्म हुई थी। सरकार ने सोमवार को कहा कि तीसरी प्रिकॉशनरी डोज के लिए वही लोग अप्लाई कर सकेंगे जिन्हें कोरोना की दूसरी डोज लगे हुए नौ महीने बीत चुके हैं। केंद्र ने अगले साल दस जनवरी से हेल्थ केयर वर्कर्स और साठ साल से ऊपर के उन लोगों को तीसरी डोज लगाने का फैसला किया है जो पहले से ही बीमारियों से जूझ रहे हैं। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के C E O doctor R S Sharma ने यह जानकारी दी। भारत में कोरोना वायरस महामारी की दूसरी लहर का असर धीरे धीरे कम होता जा रहा है। देश में एक्टिव केस की संख्या में कमी दर्ज की जा रही है। नए केस में पाँच से दस हजार के आसपास आ रहे हैं। देश में बीते चौबीस घंटे में छह हजार पाँच सौ इकतीस लोगों की कोरोना वायरस रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं सात हजार इक्यानवे मरीज रिकवर हुए हैं। इस दौरान तीन सौ पंद्रह लोगों की मौत हुई है। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामले बढ़कर अट्ठाईस दशमलव शून्य तीन करोड़ हो गए हैं। इस महामारी से अब तक कुल तिरपन लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि आठ दशमलव नौ छह अरब से ज्यादा लोगों का वैक्सीनेशन हुआ है। पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर बड़े फेर बदलाव की स्क्रिप्ट तैयार हो चुकी है। खबरों के मुताबिक नवंबर दो हज़ार उन्नीस से लंदन में रह रहे पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ नए साल दो हज़ार बाईस के पहले महीने में मुल्क लौट रहे हैं। पाकिस्तान में फौज के समर्थन के बिना किसी सरकार का सत्ता में रहना नामुमकिन है। दुनिया के कई देशों में लगातार दूसरे साल क्रिसमस फीका रहा। कहीं कोरोना खासकर ओमिक्रॉन की मार रही तो कहीं कुदरती वजहों से एयर ट्रैफिक पर असर पड़ा। एक आंकड़े के मुताबिक क्रिसमस वीकेंड पर दुनिया में करीब सात हजार फ्लाइट्स कैंसिल हुई। कुछ जगह तो कोविड की वजह से हालात ऐसे बने कि स्टाफ ही कम पड़ गया।
शेयर बाजार आज बढ़त में रहा। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स दो सौ छियानवे पॉइंट्स ऊपर सत्तावन हजार चार सौ बीस पर, जबकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की निफ्टी बिरासी अंक बढ़कर सत्रह हजार छियासी पर बंद हुआ।